चलिए इस्पेशल डिपोर्ट में आप बात करते हैं गाजा की लडाई के साथ यूकरेन पर मिसाइलों की बारिश टूनी हो गई है पते ने 24 घंटे के अंदर यूकरेन के 3 शहरों पर करीब 100 मिसाइलों और बंप से हमला किया यूकरेन के जनरल ने अब जलन्सकी को साफ साफ कह दिया है कि 48 घंटों के अंदर अगर हत्यार नहीं पहुचे तो रूस यूकरेन के अंदर लाशों के हाईवे तैयार कर देगा देखे रिपोर्ट रूस के रक्षा मंत्री ने इस से नई हेवी मशीन गण को देखकर बता दिया है कि यूकरेन के कौन से टार्गेट अब खत्म होने वाले है तीन बेरल वाली ये हेवी मशीन गण खासतोर से ड्रोन को खत्म करने के लिए बनाई गई है इसमें रिफ्लेक्स साइट भी लगी है ताकि निशाना चूके नहीं गोन 100% मारा जाए डिफेंस मिनिस्टर सरगाई शोईगू ने वो ड्रोन भी देखा जो खासतोर से ग्रिनेट ड्रॉप करने के लिए तैयार किया गया है इसके बाद रूस के कमांडर्स की वो मीटिंग हुई जिसमें युक्रेन को बहुत बड़ा शोक दिया जाने की तैयारी हुई मई 2024 युक्रेन के लिए वो आफत लेकर आया है जिसका सामना जलिंस्की ने अभी तक नहीं किया है युक्रेन को डर है कि मई 2024 में तो रूस ने उसके सौट उकले करने का प्लैन बना लिया है खत्रा इतना बड़ा है कि युक्रेन के जनरल की तरफ से होश को देने वाला बयान आ रहा है युक्रेन के कमांडर अलेक्जांडर्स रिस्की ने पैनिक बटन दबा दिया है जेलंस्की ने देखा कि रूस की फोज कितिनी दूरी पर खड़ी हुई है ये डोनेस के आसपास का फ्रंट है और यही करीब में ही चशीव यार इलाके के तीन तरफ रूस की फोज ने घेरा डाल लिया है अब इस इलाके में युकरेन के कमांडर ने दबी जुबान में बता दिया है कि रूस से बचना आसान नहीं होगा युकरेन के करनल का दर सही है रूस ने चशीव यार से 100 क्लूमेटर दूर नोवमी खेलिफ का इलाके पर कबजा कर लिया है ये जगा में डॉनेस के करीब है हफ्तों की गोली बारी के बाद रूस ने यहां ड्रोन से वीडियो बना कर दिखा दिया कि उसका इलाके पर अपजा हो चुका है पुतिन अब रहम दिखाने के मूड में नहीं है पुतिन को रिजल्ड चाहिए इसलिए माई के महीने की शुरुवात ऐसे हमलों से हो रही है ये दंशन युक्रेंग की पोर्ट सिटी उदेसा है और यहां काला सागर के करीम बनी सिमारत पर रुश्की मिसाल गीरी है इसे हैरी Понтент Кैсель कहा जाता था जिलिंज की बात अगर आपने खोर से समझी तो उनोंने तीन बात कही है रूस की मिसाइल कयामत बन कर परस रही है युक्रेन को इन मिसाइलों को रोकने के लिए पैट्वियट एर डिफेंस सिस्टम चाहिए और रूस के टार्गेट को तबा करने के लिए 155 मिलिमीटर के गोलों की जरूरत है जेलेंस्की को साफ साफ पुतिन का मई प्लान नजर आ रहा है इसी प्लान की वज़ा से युक्रेन पर सो टुकडों वाला खत्रा मंडरा आ रहा है अमेरिका ने भी स्यूत को लंबा कीचने में कोई कसन नहीं छोड़ी है 60 अरब डॉलर की मदद युक्रेन को पहुँचाने का एलान हो चुका है जबकि एक बिलियन डॉलर यानि परीब 8,000 करोड के हत्यार फॉरन सप्लाई करने की तैयारी हो चुकी है यही बात बताने के लिए जलिंस्की हर फ्रंट पर दोड़े दोड़े पहुच रहे हैं ताकि फॉज का हौसला न टूटे क्योंकि कई फ्रंट से ऐसी खबरे लगतार आ रही है कि गोला बारूत खत्म होने की वज़ा से युक्रेन के सैनिकों की हिम्मट टूट रही है तोकि रूज की मिसाइले युक्रेन पर मौद बनकर बरस रही है मई के महीने में युक्रेन के और टुकडे ना हूँ इसके लिए वाइट हाउस की तरफ से बड़ा एलान किया गया है इसमें 6 बिलियन डॉलर के वहतियार है जो रूज के हमलों पर ब्रेक लगा सकते है